त्योहारी सीजन में चावल की बढ़ती कीमतों ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। पिछले दो महीने में चावल के दाम 20 से 30 फीसदी बढ़ चुके हैं। चावल के उत्पादन की समीक्षा के लिए सरकार ने एक बैठक बुलाई है। सरकार 30 अगस्त को राज्यों के साथ बैठक करेगी। आपको बता दें कि खराब मानसून के चलते चावल की बुआई प्रभावित हुई है। धान की बुआई में 15 फीसद की कमी आई है। पिछले साल एक सौ उनतीस मीट्रिक टन चावल का उत्पादन हुआ था। वहीं भारत दुनिया का सबसे बड़ा चावल उत्पादक के साथ साथ सबसे बड़ा निर्यातक देश भी है। वैश्विक व्यापार में भारत की हिस्सेदारी 40 फीसद की है। बारिश कम होने की वजह से पश्चिमी बंगाल, झारखंड, बिहार और छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों में धान की बुआई का रकबा भी तेरह फीसद तक घट गया है। क्रॉप ईयर 2021-22 में चावल का उत्पादन रिकॉर्ड 12 करोड़ छियानवे दशमलव छह लाख टन रहा था। वहीं भारत ने वित्त वर्ष 2021-22 में 2.12 करोड़ टन चावल का निर्यात किया, जिसमें से उनतालीस दशमलव चार लाख टन बासमती चावल था। चावल के बढ़ते दामों पर फिलहाल सरकार की नजर है। बीते दो महीनों में चावल के दाम 20 से 30 फीसदी बढ़ चुके हैं। कीमतें बढ़ने की स्थिति में केंद्र बाजार में हस्तक्षेप करने के लिए अपने गोदामों से चावल का उपयोग कर सकता है। पहले से ही केंद्र राशन की दुकानों के माध्यम से गेहूं के बजाय अधिक चावल की सप्लाई कर रहा है, क्योंकि इस साल गेहूं की खरीद पिछले साल के 4.3 करोड़ टन के मुकाबले भारी कमी के साथ 1.9 करोड़ टन रह गई है। ऐसे में माना जा रहा है कि चावल की बढ़ती कीमतें सरकार के लिए एक टेंशन का कारण बन सकती है और इसको लेकर सरकार कुछ बड़े कदम उठा सकती है। Bureau report, market times TV.